हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel Rajnesh medical lecture में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे low sperm count की समस्या को ठीक करने वाले एक ऐसे आयुर्वेदिक पावरफुल कैप्सूल्स के बारे में जिसका इस्तेमाल करके कोई भी पुरुष जिसको low sperm count की समस्या है, उसके शुक्राणुओं की संख्या में कमी हो गई है तथा उसका जो वीर्य है वो बहुत ज़्यादा पतला हो गया है और उसको ये जो समस्या है वो काफ़ी लंबे समय से है और वो बहुत सारे कैप्सूल्स इस्तेमाल कर चुका है लेकिन उसको आराम नहीं मिल रहा है, तो आप अगर इस कैप्सूल्स का इस्तेमाल करेंगे तो आपको इसका पहली खुराक से ही आराम मिलना स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों, ये कौन सा कैप्सूल्स है, किस नाम से आपको मिल जाएगा तथा इसकी क्या एमआरपी है, कौन सी कंपनी इसको बनाती है, इसकी यूजेस क्या हैं और इसके साइड इफेक्ट क्या हैं, ये सभी जानकारी आज की इस वीडियो में मिलेगी। तो वीडियो को आप पूरा लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो शुक्राणु की संख्या होती है वो पुरुषों में नॉर्मल कितनी होती है। तो फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं कि एक रिपोर्ट के अनुसार जो एक बार इजैकुलेट होता है, वीर्य निकलता है, उसमें शुक्राणु की संख्या 15 मिलियन से लेके उनतालीस मिलियन प्रति एमएल होनी चाहिए। अगर इससे कम होती है तो आपको oligospermia यानी कि आपकी शुक्राणुओं में कमी है और आपको ये कैप्सूल्स लेना चाहिए। लेकिन अगर किसी व्यक्ति के शुक्राणु बिल्कुल नील हो जाते हैं, जिसमें बिल्कुल भी जीरो परसेंट है, तब उसको हम बोलते हैं एजोस्पर्मिया। और एजोस्पर्मिया में कोई भी मेडिसिन काम नहीं करती है, यानी कि आप इसका इस्तेमाल करेंगे आपको कोई भी रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो फ्रेंड्स, चलिए अब हम बात करते हैं कि वो पावरफुल tablet कौन सी है। तो फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं, इसका नाम है addyzoa। ये दोस्तों चरक फार्मा कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग की जाती है और इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट दिए गए हैं वो गोखरू, सफ़ेद मूसली, अश्वगंधा, गिलोय, आंवला, फरबूटी, बिदारा, सतावर, भैरव, कंद, चोपचीनी, बिदारू, अमरकंद। तो ये आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट हैं और इसकी अगर हम एमआरपी की बात करें तो दो सौ रुपये के आपको बीस कैप्सूल्स मिल जाते हैं। फ्रेंड्स, आगे हम बात करते हैं इसके यूजेस के बारे में कि ये जो addyzoa capsule है इसका इस्तेमाल किस किस इंडिकेशन में किया जाता है। तो फ्रेंड्स, इसका जो सबसे मेन इंडिकेशन है वो है वीर्य की घनत्व में जो कमी आ जाती है उसको दूर करना, यानी कि वीर्य जो बहुत ज़्यादा पतला हो जाता है उसको गाढ़ा करना। इसके अलावा शुक्राणुओं की संख्या में जो कमी आ गई है उसको इंक्रीज करना। उसके अलावा शुक्राणुओं की जो गतिशीलता में कमी आ गई है उसकी गति को बढ़ाना, जिससे जो शुक्राणु होते हैं वो फीमेल्स के अंडे तक पहुंच सकें और बच्चा जो होता है वो कंसीव हो सके। क्योंकि ये जो सब समस्याएं वो मेल इनफर्टिलिटी की समस्याएं हैं जिसमें पुरुष बांझपन कहा जाता है, इसमें बच्चा पैदा करने में कोई भी पुरुष असमर्थ रहता है। तो ये तीनों समस्याएं जब दूर हो जाती हैं तो वो बच्चा पैदा कर सकता है। और उसके अलावा अगर हम अदर इंडिकेशंस की बात करें तो टेस्टोस्टेरोन में कमी।
दोस्तों, ये जो टेस्टोस्टेरोन होता है वो एक मेल हार्मोन्स होता है जो मेल्स के टेस्टिकल्स में पाया जाता है। ये पूरी बॉडी को कंट्रोल करता है, तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है एक मेल्स के लिए। फ्रेंड्स, उसके अलावा दूसरी समस्या जो कि है नपुंसकता, जिसमें क्या होता है कि जो कोई पुरुष जब फीमेल्स के साथ सेक्सुअल एक्टिविटी करता है तो उसकी लिंग में तनाव नहीं आता है, कड़ापन नहीं आता है। इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं इरेक्टाइल डिस्फंक्शन। तो ये उस समस्या को भी दूर करता है। इसके अलावा जिन व्यक्तियों के स्टेमिना में कमी आ गई है, उनके परफॉर्मेंस में कमी आ गई है, जल्दी थक जाते हैं, तो भी ये स्टेमिना को बढ़ाने का काम करता है। इसके अलावा प्रीमेच्योर इजैकुलेशन यानी कि शीघ्र पतन की समस्या है, जिसमें वीर जब इंटरकोर्स करते हैं मेल फीमेल पार्टनर, तो मेल्स का जो वीर होता है वो एक मिनट से कम समय में ही स्खलित हो जाता है, निकल जाता है। तो ऐसी समस्या को इस शीघ्र पतन बोलते हैं। तो ये इस समस्या में भी राहत देने का काम करता है। उसके अलावा दोस्तों, ये प्रजनन क्षमता और यौन क्षमता दोनों को बढ़ाने का काम करता है। फ्रेंड्स, ये इसके सारे इंडिकेशंस हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आगे हम बात करते हैं इस addyzoa capsules की डोजेस के बारे में कि इसको कैसे, कब और कितना लेना होता है। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि कोई भी दवा लेने से पहले आप अपने डॉक्टर से एक बार सलाह जरूर करें, उसके अकॉर्डिंग ही किसी भी दवा का सेवन करें, क्योंकि ये जो मेडिसिन्स होती हैं वो आपकी डिजीज़ के अनुसार तय की जाती हैं कि आपको कितनी और कितने दिनों तक लेनी चाहिए। लेकिन अगर इसकी हम नॉर्मल एक डोज की बात करें तो अगर किसी व्यक्ति के शुक्राणु की संख्या पाँच से लेके दस मिलियन प्रति एम एल है तो उसको ये दो टैबलेट सुबह और शाम चार से आठ हफ्ते तक लेनी चाहिए। और वहीं अगर दस मिलियन से लेके और पंद्रह मिलियन से कम है और दस मिलियन से ज़्यादा है तो उसको एक टैबलेट सुबह शाम चार से छः हफ्ते तक लेनी चाहिए। लेकिन दोस्तों, अगर किसी पुरुष को शुक्राणु की कमी ज़्यादा है, उसको सीवियर समस्या है, तो डॉक्टरों द्वारा इस कैप्सूल का इस्तेमाल छः महीने तक भी कराया जा सकता है। फ्रेंड्स, I hope आपको ये जो addyzoa capsules है इसके बारे में पूरी जानकारी मिली होगी। दोस्तों, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को हमारे सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और ऐसी हेल्पफुल वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।